जय श्री राम भक्तों, हिंदू धर्म में हर कोई किसी न किसी देवी देवता की पूजा जरूर करता है। hanuman chalisa पाठ क्या है और इसे पढ़ने से क्या लाभ होता है, आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में जानकारी देंगे और आपको hanuman chalisa के पाठ का महत्व भी बताएंगे, क्योंकि आजकल बहुत से लोगों को इसके बारे में ज्ञान नहीं है। सनातन परंपरा में अपने भगवान या इष्ट को प्रसन्न करने के लिए भक्त प्रार्थना करते हैं। वहीं भक्तों द्वारा की गई प्रार्थना अलग अलग प्रकार की होती है, जैसे कोई आरती करता है, कोई व्रत रखता है तो कोई पाठ करता है। वैसी ही कोई भक्त चालीसा का पाठ करता है। चालीसा किसी भी देवी देवता की हो सकती है। 40 छंद होने के कारण इसे चालीसा कहा जाता है। इसकी भाषा सरल होती है, इसलिए इसे हर व्यक्ति आसानी से पढ़ सकता है। hanuman chalisa का पाठ राम भक्त hanuman ji को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है। इसमें hanuman ji के चरित्र का वर्णन किया गया है। hanuman chalisa में hanuman ji व उनके इष्ट प्रभु श्री राम की कई कहानियों का भी उल्लेख किया गया है। भारत की सभी भाषाओं में hanuman chalisa का अनुवाद हो चुका है। यह गीता प्रेस द्वारा सबसे ज्यादा छापी जाने वाली पुस्तिका है। क्या आप जानते हैं कि hanuman chalisa किसने और क्यों लिखी? दुनिया भर में रोजाना सबसे ज्यादा hanuman chalisa का पाठ किया जाता है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने hanuman chalisa की रचना जेल में की थी। कहा जाता है कि मुगल शासक अकबर ने एक बार तुलसीदास जी को अपने दरबार में बुलाया और अपनी प्रशंसा में कुछ ग्रंथ लिखने को कहा, लेकिन तुलसीदास जी ने मना कर दिया, जिसके बाद अकबर ने उन्हें बंदी बना लिया। तुलसीदास जी बचपन से ही hanuman ji के भक्त थे। जेल में रहने के दौरान उन्होंने hanuman chalisa लिखी। यही नहीं, कई बार hanuman chalisa का पाठ भी किया। बताया जाता है कि hanuman chalisa का बार बार पाठ करने से बंदरों के झुंड ने महल में तैनात सिपाहियों पर हमला कर दिया। यह बात जब अकबर को पता चली तो उसने तुरंत ही तुलसीदास जी को रिहा करने का आदेश दे दिया। आइए अब जानते हैं hanuman chalisa का महत्व। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार hanuman ji को अमरता का वरदान मिला था। माना जाता है कि आज भी hanuman ji धरती पर विराजमान है और जहां भी रामचरितमानस या hanuman chalisa का पाठ होता है, वह वहां किसी न किसी रूप में पहुंच जाते हैं। इसलिए भक्तों द्वारा सबसे ज्यादा hanuman chalisa का पाठ किया जाता है। कहा जाता है कि तुलसीदास जी द्वारा जेल में hanuman chalisa का पाठ करने से उनका संकट कट गया। इसलिए hanuman chalisa में एक लाइन भी है, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। इसका अर्थ है कि अगर हर दिन hanuman chalisa का पाठ किया जाए तो हर संकट दूर हो सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि hanuman chalisa कैसे पढ़े। hanuman chalisa का पाठ सबसे शक्तिशाली और लोकप्रिय माना जाता है। इसका पाठ आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ विधि के अनुसार hanuman chalisa का पाठ करने से इसका शुभ फल जल्द से जल्द प्राप्त होता है। अपने घर या ऑफिस में hanuman ji व उनके इष्ट प्रभु श्री राम जी के चित्र की स्थापना करें। भगवान के समक्ष जल से भरा एक पत्र रखें और रोजाना कम से कम 3 से 108 बार hanuman chalisa का पाठ करें। पाठ के बाद प्रभु के समक्ष पात्र में रखे जल को प्रसाद की तरह ग्रहण कर लें। कोशिश करें कि रोजाना एक ही तय समय पर पाठ करें, चाहे वह सुबह हो या शाम। मंगलवार का दिन hanuman ji का दिन माना जाता है, इसलिए इस दिन खास तौर पर hanuman chalisa का पाठ अवश्य करें। hanuman ji की महिमा और भक्तहितकारी स्वभाव को देखते हुए तुलसीदास जी ने hanuman ji को प्रसन्न करने के लिए hanuman chalisa लिखा है। इस चालीसा का नियमित पाठ बहुत ही सरल और आसान है, लेकिन इसके लाभ चमत्कारी है। hanuman chalisa में कहा गया है कि hanuman ji अष्टसिद्धि और नवनिधि के दाता कहा गया। जो व्यक्ति नियमित रूप से hanuman chalisa का पाठ करता है, उसकी हर मनोकामना hanuman ji पूरी करते हैं, चाहे वह धन संबंधी इच्छा ही क्यों न हो। जब कभी भी आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़े, मन में hanuman ji का ध्यान करके hanuman chalisa का पाठ करना शुरू कर दीजिए। कुछ ही हफ्तों में आपको समस्या का समाधान मिल जाएगा और आर्थिक चिंताएं दूर हो जाएगी। इस बात का ध्यान रखें कि पाठ किसी दिन छोड़े नहीं। अगर यह क्रम मंगलवार से शुरू करें तो बेहतर रहेगा। hanuman chalisa का एक दोहा है, भूत पिशाच निकट नहीं आए, महावीर जब नाम सुनावे। इस दोहे से बताया गया है कि जो व्यक्ति नियमित hanuman chalisa का पाठ करता है, उसके आस पास भूत पिशाच और दूसरी नकारात्मक शक्तियां नहीं आती हैं। hanuman chalisa का नियमित पाठ करने वाले व्यक्ति का मनोबल बढ़ जाता है और उसे किसी भी तरह का भय नहीं रहता है। अगर किसी को कोई अनजाना भय डरा रहा हो तो उसे हर रात सोने से पहले हाथ पैर धोकर पवित्र मन से hanuman chalisa का पाठ करना शुरू कर देना चाहिए। अगर आप सोने के लिए बिस्तर पर जाते हैं लेकिन मन बेचैन रहता है, ठीक से नींद नहीं आती है, तो आप नियमित hanuman chalisa पाठ करना शुरू कर दीजिए। नींद अच्छी तरह नहीं आने का एक बड़ा कारण मानसिक अशांति है। hanuman chalisa के पाठ से मानसिक शांति मिलती है और मन में चल रही उधेड़ बुन से मुक्ति मिलती है, जिससे व्यक्ति को अच्छी नींद आती है और जीवन में उन्नति का मौका मिलता है।
hanuman ji परम पराक्रमी और महावीर हैं। इस बात का उल्लेख रामचरितमानस से लेकर hanuman chalisa तक में किया गया है। इनके ध्यान से पुरुष बलवान और वीर्यवान होता है। जो लोग अक्सर बीमार रहते हैं या काफी उपचार के बाद भी जिनका रोग दूर नहीं होता, उन्हें नियमित hanuman chalisa का पाठ करना चाहिए। hanuman chalisa में लिखा भी गया है, नासै रोग हरै सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। आपने देखा होगा कि मंगलवार के दिन छात्र बड़ी संख्या में hanuman ji के मंदिर में दर्शन के लिए आते हैं। इसका कारण यह है कि hanuman ji की जिन पर कृपा होती है वह बुद्धिमान, गुणी और चातुर यानी अक्लमंद हो जाते हैं। hanuman ji की कृपा पाने के लिए छात्रों को नियमित hanuman chalisa का पाठ करना चाहिए। छात्र जीवन में चालीसा का पाठ करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है और शिक्षा के क्षेत्र में कामयाबी मिलती है। इसका कारण यह है कि hanuman ji स्वयं हैं विद्यावान, गुणी, अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर। जो इनकी भक्ति सहित hanuman chalisa का पाठ करता है उनमें भी hanuman ji यह गुण भर देते हैं। मनुष्य जीवन का परम लक्ष्य माना गया है मुक्ति यानी शरीर त्याग के बाद परमधाम में स्थान। hanuman chalisa में बताया गया है, अंतकाल रघुबरपुर जाई, जहां जन्म हरि भक्त कहाई, और देवता चित्त न धरई, हनुमत से ही सर्व सुख करई। यानी जो व्यक्ति hanuman ji का ध्यान करता है, उनकी पूजा और hanuman chalisa का पाठ नियमित करता है, उसके परम धाम जाने का मार्ग सरल हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट में जरूर बताएं और अपने मित्रों में वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम, हर हर महादेव।